हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा आठ इतिहास Haryana Board की है आपकी ये किताब हमारा भारत तीन अध्याय नंबर चार है छत्रपति शिवाजी एवं पेशवा। इस वाले वीडियो में इस हम चैप्टर को, इस कंप्लीट चैप्टर को बिल्कुल डिटेल के साथ में समझाने वाला हूं आपको, यानी कि यार बुक से पढ़ेंगे, साथ में एक्सप्लेन करूंगा, साथ में आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बता दूंगा कि ये ये चीज़ें जो है आपको ध्यान रखनी है, इन इन को एग्जाम्स में पूछा जा सकता है चैप्टर के अंदर से। लेकिन हाँ, उसके अलावा मैंने जो है ना आपके लिए अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यूज, हर एक चीज़ की वीडियो अलग से बना रखी है। साथ में सारी चीज़ें आपको लिखी हुई मिल जाएंगी, जिसके अंदर नोट्स और बाकी सारी चीज़ें, क्वेश्चन आंसर वगैरह आपको लिखे हुए मिलेंगे। तो वेबसाइट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है और जो प्लेलिस्ट है जहाँ पे आपको वीडियो मिलेंगी वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में चेकआउट आप कर लेना। गूगल पे सर्च कर सकते हो वेबसाइट को आप, C C L chapter dot com official website है यार हमारी, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा रिटर्न में कंटेंट, बाकी सब्जेक्ट का भी मिल जाएगा। चलो अब शुरू करते हैं इस चैप्टर को। बहुत ही प्यारा चैप्टर है। हमें किसके बारे में पहले हम थोड़ा सा आइडिया लगाते हैं, हमारे दिल के अंदर वो जुनून भर लेते हैं जिससे हमें इस चैप्टर में मज़ा आ जाए, है ना। देखो, हमने बहुत सारे युद्ध देखे हैं, मतलब देखिए क्या हमने तो पढ़े हैं यार, देखा कुछ नहीं है, हम उस टाइम पे जिंदा नहीं थे, हमने सिर्फ पढ़े हैं, लेकिन उन कहानियों को सुन के जो मज़ा आ जाता है। हमने जो है पहले चैप्टर के अंदर मुगलों की कहानियाँ पढ़ी, हमने भारतीय जो योद्धा थे जिन्होंने मुगलों के नाक में दम कर रखा था उनकी कहानियाँ पढ़ी, लेकिन ये वो बंदा था छत्रपति शिवाजी जिसने पूरे भारत पे मराठा साम्राज्य की नींव रख दी। यानी कि भाई मतलब पूरा जो है ना बोल सकते हो, अगर ये जो अकबर था, अक, ये भारत हमारा एज ऐसे नहीं बनता भाई, मेरे को पता नक्शा कैसा है, लेकिन आपको अंदाजे के लिए बता रहा हूँ बस, ठीक है। यहाँ पे अगर इतने से में मुगल बैठे हुए ना, तो ये इतने बड़े हिस्से में छत्रपति शिवाजी का राज था। तो आप इससे आइडिया लगा सकते हो कि इन्होंने कितने खतरनाक योद्धा ये अपने टाइम में रहे होंगे। और आज हमें इनकी कहानी, इनकी जीवनी जानने के का मौका मिल रहा है। उसके साथ ही हम जानेंगे पेशवा के बारे में। पेशवा भी बहुत ही खतरनाक योद्धा थे, राजा थे, तो दोनों की कहानियाँ बहुत प्यारी है। चलो शुरू करते हैं चैप्टर को। छोटा सा ही चैप्टर है, बड़ा भी नहीं है। आठवीं कक्षा के पहले अध्याय में हमने मुगलों के खिलाफ प्रतिरोध में हेमचंद्र विक्रमादित्य, महाराणा प्रताप और दुर्गावती की भूमिका के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी श्रृंखला में हम प्रस्तुत अध्याय में छत्रपति शिवाजी के बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे। शिवाजी के संघर्ष, प्रशासनिक नीतियाँ, सैनिक प्रबंध व धार्मिक विचारों का अध्ययन करेंगे। क्योंकि देखो, छत्रपति शिवाजी ऐसा ही कोई आसान काम नहीं होता भाई, पूरे भारत पे राज करना। तो उन्होंने जो संघर्ष करे वो कैसे रहे, उनके संघर्ष, उनकी नीतियाँ क्या थी, सैनिक कैसे मैनेज करे उन्होंने, और धार्मिक विचारों में उनका क्या राय थी, तो वो सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। इसके साथ ही शिवाजी के बाद उसके उत्तराधिकारी जो पेशवा बने थे ने किस प्रकार मराठा साम्राज्य को अटक से कटक तक विस्तृत कर दिया, यानी कि आप समझ जाओगे आगे अटक से कटक क्या हो गया, कहाँ से चटक मटक हो गया ये, तथा मुगल शासकों का को भी संरक्षण दिया, इस बारे में भी हमें इसमें जानने को मिलेगा।
बाजार के मुख्य चौक पर, अब ये जो है ना एक छोटी सी कहानी बता रखी है ताकि आप कहानी की शुरुआत करो तो एक अलग ही अंदाज में। बाजार के मुख्य चौक पर एक विशाल मूर्ति को देखकर विन्नी ने अपने पिताजी से पूछा, पिताजी पिताजी ये किसकी मूर्ति है, ये तो मैंने देखा ही नहीं कभी। पिताजी बोलते हैं, बेटी यह शिवाजी महाराज की मूर्ति है। बेटी सोचने लगेगी। विन्नी बोलती है, पिताजी यहाँ इतनी विशाल मूर्ति लगाने का क्या कारण है, इसकी ज़रूरत क्या थी यहाँ लगाने की? तो पिताजी कहते हैं, बेटी हमारे महान योद्धा तथा पूर्वज हैं ये, हमारे जो शिवाजी हैं ये बहुत बड़े योद्धा हैं, जिन्होंने अपने प्राणों की परवाह किए बिना हमें विदेशी आक्रांताओं से के अत्याचारों से बचाया। विदेशी आक्रांताओं समझते हैं ना, विदेशी जो राजा थे उनके हमलों से बचाया। इन्हें देखकर हम सभी प्रेरित होते हैं, इसीलिए ये बीच में रख रखी है। हमें अपने इन महान देशभक्तों के प्रति सच्ची श्रद्धा रखनी चाहिए और इनके योगदान को कभी भी भूलना नहीं चाहिए कि किस तरीके से इन्होंने संघर्ष करके हमारी ज़िंदगी को बचा लिया। तो अब जो है पिताजी कहानी सुनाने लगते हैं बेटी को। चलो हम भी कहानी आपको सुनाते हैं, अब बेटी का नाम कहीं नहीं आएगा, हम डिटेल के साथ में ऐसे ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये जस्ट आपके मनोरंजन के लिए देते हैं स्टार्टिंग में। सत्रहवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में मराठों ने शिवाजी के नेतृत्व में शक्तिशाली मराठा राज्य की स्थापना की। छत्रपति शिवाजी, अब ये शताब्दियों का देखो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं भाई जिनको यही नहीं पता होता शताब्दियां क्या होती है। ये जैसे सत्रहवीं शताब्दी लिखा हुआ है ना, तो सत्रहवीं शताब्दी में जो है शताब्दी तो समझते हो आप, सौ साल की एक शताब्दी होती है, यानी कि मान लो अभी क्या चल रहा है दो हज़ार कुछ चल रहा है ना अपना, दो हज़ार बाईस चल रहा है, ठीक है। तो अब बाईस को हटा देते हैं मोटा मोटा हम, जैसे कि दो हज़ार हो गया, ठीक है, दो हज़ार, और ये कहाँ से लेके उन्नीस सौ से लेके, अब ये जो है उसके बाद में दो हज़ार से लेके इक्कीस सौ तक, ऐसे होता है ना, ऐसे चलता है ना सिस्टम। उसके बाद इक्कीस सौ से बाईस सौ, बाईस, ऐसे सौ सौ साल चलते जाएंगे। अब ये जो सत्रहवीं शताब्दी है इसका मतलब क्या, आपको याद करने में ऐसे कन्फ्यूजन होगा। अभी फिलहाल के लिए आपको आसान तरीके से समझाता हूँ कि हम जिंदा है अभी जो जीवन यापन कर रहे हैं अपना, वो है हमारा इक्कीसवीं शताब्दी में। तो आप समझ सकते हो कि जो साल होते हैं ना उसका जो बाद वाला जो होता है वो, वो इक्कीस है ना, तो इक्कीसवीं शताब्दी है। अब यहाँ पे सत्रहवीं शताब्दी का मतलब है कि सत्रह सौ और उससे पहले, यानी कि सोलह सौ से सत्रह सौ के बीच की बात हम कर रहे हैं, सत्रह सौ से अठारह सौ की नहीं कर रहे। तो वो क्या हो जाएगी अगली शताब्दी, वो अठारहवीं शताब्दी हो जाएगी। तो कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए स्टूडेंट में। बहुत सारे स्टूडेंट का मैंने देखा वो इसी में कन्फ्यूज होते हैं, शताब्दियां ही भूल जाते हैं भाई कौन सी शताब्दी लिखनी होती है, मतलब उनको टाइम पता होगा फिर भी भूल जाएंगे, गलत सलत चिपका देंगे कुछ भी। तो भाई ऐसी गलतियां नहीं करते, तो इसीलिए मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है ताकि आप आने वाले चैप्टर्स में और भी जिक्र आएंगे इन चीज़ों के, तो पहले ही पता लग जाए यार, आसान होता है। चलो अब जानते हैं, कहानी को शुरू करते हैं। तो सत्रहवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में मराठों ने शिवाजी के नेतृत्व में शक्तिशाली मराठा राज्य की स्थापना की। मराठा जो है एक संगठन था, तो उसकी स्थापना करी थी इन्होंने। छत्रपति शिवाजी महाराज गुलामी की जंजीर तोड़ने वाले, मुगल शासन की जड़ें हिलाने वाले, भारत को विदेशी एवं आतताई सत्ता से मुक्त कराने वाले व जन जन में स्वराज्य की भावना जगाने वाले कुशल प्रशासक, दृढ़ निश्चयी व योग्य रणनीतिकार थे। उन्होंने वर्षों तक औरंगजेब के साथ संघर्ष किया और अपने अदम्य साहस और पराक्रम के बल पर हिंदवी साम्राज्य की स्थापना की। तो अगर आपसे पूछे एग्जाम में कि हिंदवी साम्राज्य की स्थापना किसने करी थी, तो याद कर लोगे ना, छत्रपति शिवाजी महाराज ने करी थी वो। याद कर लेना, एक नंबर में पूछ सकते हैं यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। शिवाजी ने अपनी अनुशासित सेना एवं सुसंगठित प्रशासनिक इकाइयों की सहायता से एक योग्य एवं प्रगतिशील प्रशासन पैदा किया, प्रदान किया। उन्होंने छापामार युद्ध की नई शैली विकसित की। छापा मारते हुए जैसे वैसे एक युद्ध उन्होंने तरीका अपनाया। प्राचीन भारतीय राजनीतिक प्रथाओं व दरबारी शिष्टाचारों को पुनः जीवित करके फारसी के स्थान पर मराठी और संस्कृत को राजभाषा बना दिया। उन्होंने शिवाजी को महान शिवाजी बनाने के लिए उनके गुरु समर्थ रामदास व उन वह उस समय के संतों तुकाराम, नामदेव आदि के विचारों का योगदान मिलता है। अब ये जो है आप बोलो भाई ये कौन आ गए, देखो नामदेव का तो नाम आपने I think पिछले चैप्टर में पढ़ के आए हो तीसरे वाले में, तो नामदेव वही बंदे हैं, वो मतलब संत वगैरह थे, तो उन्हीं लोगों से जो है ये इंस्पायर्ड थे। उनका समस्त जीवन अनेक विजय गाथाएं, प्रेरक प्रशंसकों, प्रसंगों तथा विषमकारी घटनाओं से परिपूर्ण है। तो पूरी कहानी हम पढ़ेंगे, मजा ही आ जाएगा, दिल खुश हो जाएगा आपका ये कहानी जान के। देखो भाई कभी भी है ना ऐसी जो चीज़ें होती हैं इतिहास में, वो चीज़ें रटी नहीं जाती। साल हो गया, लाइक डेट्स हो गई, तो वो डेट ज़्यादा होती नहीं है आपकी क्लासेस में, तो आने वाली क्लासेस में ज़्यादा मिलेंगे, वो तो ऑब्वियस सी बात है भाई, सिलेबस बड़ा होता है। लेकिन आपके में है कहानी का मज़ा, आपके में आती है कहानियाँ और उसका जो मज़ा होता है ना भाई, वो अलग लेवल का होता है। आने वाली क्लासेस में तो बोरिंग बोरिंग सा हो जाएगा सिस्टम। फिलहाल ये वाली कहानी आपकी मस्त है, ये वाली बुक बिल्कुल से नेक्स्ट लेवल की बुक है। आरंभिक जीवन की बात करते हैं। शिवाजी का जन्म 19 फरवरी 1630 को पूना के प्रसिद्ध शिवनेरी किले में हुआ था। जैसे आपका जन्म हुआ था ना कहीं पे, मतलब एक जगह होगी, कोई भी गांव हो या कुछ भी हो सकता है, तो वैसे ये बता रहे हैं पूना एक शहर है, तो वहाँ पर जो है एक जगह है शिवनेरी, तो उस किले में वहाँ पर इनका जन्म हुआ था उन्नीस फरवरी सोलह सौ तीस को। किले की अधि अधिष्ठात्री देवी के नाम पर इनका नाम शिवा रखा गया। नाम क्या रखा था इनका? शिवा। तो शिवा से शिवा जी बन गई है ना। इनके पिताजी का नाम शाहजी भोसले था, जो मराठा सरदार थे एवं अहमदनगर के अहमदनगर के नाजिम शाही राज्य के एक प्रतिष्ठित पद पर थे। और इनकी माता का नाम क्या था? जीजाबाई। बड़ा ही अजीब सा नाम था, लेकिन कोई बात नहीं भाई, नाम आपकी माँ के भी अजीब ही होंगे, सबके अजीब अजीब से लगते हैं क्योंकि वो पुराने टाइम में थे। एक परंपरा होती है ना, आजकल हम थोड़े मॉडर्न स्टाइल के नाम रखते हैं, हम आजकल जो है पुराने स्टाइल के नाम नहीं रखते, नाम के स्टाइल बदलते जाते हैं धीरे धीरे। तो वही हुआ यहाँ पे, पहले कुछ नाम रखते थे, अब कुछ कुछ रखने लग गए भाई, क्या ही बोले।
वैसे आपका क्या नाम है कमेंट में जरूर बता के जाना। शिवाजी का बचपन माता जीजाबाई के मार्गदर्शन में बीता। शिवाजी के चरित्र पर उनका गहरा प्रभाव पड़ा। जीजाबाई यानी कि उनकी माता शिवा को बाल्यकाल में रामायण, महाभारत, ये तो कहानियां पढ़ के आए हो आप, रामायण पढ़ी थी सिक्स्थ क्लास में, सेवन्थ में पढ़ के आए महाभारत, तो ये कहानियां एवं भारतीय वीर वीरात्माओं की कहानियां सुनाती थी। वीरात्माएं होती है यानी कि वीर योद्धा, उनकी सबकी कहानियां उन्होंने सुनाई थी उनकी माँ ने अपने बेटे को, जिसका उनके जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ा। उन्होंने शिवाजी को धर्म, संस्कृति एवं राजनीति की शिक्षा भी दी। दादा कोंडदेव ने घुड़सवारी, तलवारबाजी, निशानेबाजी, ये सब चीज़ें भी उसके दादा ने सिखा दी उसको। शिवाजी बचपन में अपनी उम्र के बालक इकट्ठा करके उनके राजा बन युद्ध करके किले जीतने का खेल खेला करते थे। भाई आपकी तरह पबजी या फ्री फायर नहीं खेलते थे ये लोग, तो असली में ही खेल खेलते थे। बचपन से ही वे उस युग की घटनाओं को समझने लगे थे तथा मुगलों के अत्याचारों की कहानियां सुनकर वे बेचैन हो जाते थे कि इन मुगलों ने तो नाक में दम कर रखा है, कभी बड़ा होऊंगा ना तब जाके पीटूंगा मुगलों को। उम्र बढ़ने के साथ साथ मुगल शासन की बेड़ियां तोड़ फेंकने के विचार उनके मन में उठने शुरू हो गए थे। तो ये थे छत्रपति शिवाजी का शुरुआती जीवन। अब यहाँ पे छोटा सा जो है ना साइड में देते हैं बक्से से, ये पढ़ लिया करो क्योंकि भाई इनमें से कई बार दे देते हैं एग्जाम में। भौगोलिक परिस्थितियां, औरंगजेब की धार्मिकता, हिंदू जागरण, मराठा संत कवियों का धार्मिक आंदोलन व शिवाजी का चमत्कारी व्यक्तित्व, ये मराठा उत्कर्ष के मुख्य कारण माने जाते हैं। ये पॉइंटों में भी चाहो तो लिख सकते हो, वैसे काम का लग नहीं रहा मेरे को ये। चलो आगे बढ़ते हैं। महादेव गोविंद रानाडे की प्रसिद्ध कृति rise of the Maratha power, ये एक किताब है तो जो मराठाओं के उत्थान से संबंधित इतिहास का वर्णन करती है। तो ये हमें पूरी कहानी बताती है कि मराठा कहाँ से कैसे जो है उठ के पूरे भारत पे कब्जा कर गए थे। एक बार शिवाजी के पिताजी शिवाजी को राजा आदिल शाह से मिलाने के लिए उनके दरबार में ले गए कि चल बेटा तेरे को घुमाने ले चलता हूँ। अब ले गए भाई आदिल शाह के दरबार में। आदिल शाह के दरबार में शिवाजी ने स्वाभिमान का परिचय देते हुए उनको भूमि पर माथा टेक कर प्रणाम नहीं किया। ऐसे होता है ना जैसे कि प्रणाम करने के लिए भाई राजा है सामने वाला यार, तो उसकी इज्जत करने के लिए माथा टेकते हैं। ऐसे जैसे आप भगवान के सामने माथा टेकते हो ना, तो वैसे माथा टेका करते थे, लेकिन इसने नहीं करा भाई ऐसा। यह घटना उनके शौर्य और साहस को दर्शाती है कि कितनी हिम्मत थी छोटे से बच्चे में भी। शिवाजी का प्रारंभिक संघर्ष कैसा हुआ, चलो जानते हैं। 19 वर्ष की आयु में शिवाजी ने अपना विजय अभियान शुरू कर दिया। उन्होंने आसपास के किलों पर कब्जा करने के लिए सभी जाति के लोगों को संगठित किया। युवकों के सहयोग से दुर्ग विजय का कार्य आरंभ किया। उस समय दक्षिणी राज्य आपसी संघर्ष से परेशान थे। 1643 में शिवाजी ने सर्वप्रथम सिंहगढ़ का किला, कौन सा किला जीता सबसे पहले? सिंहगढ़ का किला जीता। इसके बाद में शिवाजी ने 1646 में तोरण दुर्ग पर कब्जा किया। आसपास के मुस्लिम प्रदेशों में खलबली मच गई। भाई ये कौन बंदा आ गया यार, इतना बवाल मचाने लग गया, अब से पहले छुटकू सा ये तो। तोरण दुर्ग पर अधिकार करने के बाद धीरे धीरे रायगढ़ का किला को भी शिवाजी ने अपने कब्जे में ले लिया, जो बाद में शिवाजी के राज्य की राजधानी बनी। तो अगर आपसे पूछे एग्जाम में कि भाई शिवाजी का जो राज्य था, साम्राज्य था, राज्य भी क्या ही छोटी सी बात लगती है, राज्य साम्राज्य था जो उनका, उसकी राजधानी क्या थी? वो रायगढ़ थी। क्या थी? रायगढ़ में किला था, वहां पर उसने अपनी राजधानी बनाया रायगढ़ को, और वहां पे रहता था। शिवाजी की इस साम्राज्य विस्तार नीति से बीजापुर का शासक आदिल शाह बहुत शुद्ध अक्षुब्ध हुआ। उसने शिवाजी के पिता शाहजी को कैद कर लिया। भाई नाराज हो गया बंदा यार, उसने क्या करा, उसके पिता को कैद कर लिया। पिता जो शाहजी नाम था जो, तो उसको कैद कर लिया। लेकिन शिवाजी ने बड़ी युक्ति और बुद्धिमत्ता से पिता को कैद से मुक्त करा लिया। रायगढ़ के बाद उन्होंने सोलह सौ सैंतालीस में चाकन के दुर्ग पर कब्जा कर लिया। चाकन दुर्ग के बाद कोंढाणा किले पर कब्जा कर लिया। शिवाजी ने सोलह सौ चौवन में पुरंदर के किले को भी जीत लिया। अब नाम याद नहीं रहेंगे, लेकिन ये समझते चलो भाई कितने सारे किले जीत रहा है, जीत रहा है। इन किलों को जीतने के बाद शिवाजी ने मैदानी क्षेत्रों में प्रवेश करने की योजना बनाई और अपनी अश्वारोही सेना, अश्वारोही यानी कि घोड़ों की सेना के बल पर कोंकण सहित नौ किलों पर और कब्जा कर लिया। भाई मतलब पेल दिया सारे आसपास जो भी फालतू फुदक रहा था ना, सबको अपने कब्जे में ले लिया। अब ये बहुत प्यारी कहानी है अजफल अफजल खां का वध। ये जो कहानी है ना भाई, रोंगटे खड़े कर देने वाली है। अफजल खां का वध उन्होंने कैसे करा था, मजा आ जाएगा आपको सुन के। शिवाजी की सतत सफलताओं ने बीजापुर के शासक की नींद आराम कर दी। सोलह सौ उनसठ में बीजापुर के सुल्तान ने अपने सेनापति अफजल खां को अनेक प्रलोभन देकर शिवाजी के विरुद्ध लड़ने के लिए तैयार कर दिया कि भाई तेरे को सोना दूंगा, चांदी दूंगा, तू जाके उससे शिवाजी को जो परेशान कर रहा है उसको मारा बस तू। तो युद्ध करने के लिए तैयार कर लिया, कैसे करके बहका के उसको। वह बीजापुर के सर्वोत्तम सेनापतियों की बड़ी सेना लेकर गया। भाई अफजल खां युद्ध किए बिना ही शिवाजी को छल से मारना चाहता था, चालू बन रहा था बहुत ज्यादा। उसने सोचा क्यों अपनी सेना को मरवाना, सीधी बात के बहाने उसको मार देते हैं। उसने भाईचारे और सुलह का झूठा नाटक कर अपने दूत कृष्ण जी भास्कर को भेजकर शिवाजी को संधि प्रस्ताव भिजवाया। और प्रस्ताव में क्या लिखा था, अगर शिवाजी बीजापुर की अधीनता स्वीकार कर ले तो उसे उन सभी क्षेत्रों पर का अधिकार प्राप्त होगा जो उसके नियंत्रण में है। साथ ही उसे बीजापुर के दरबार में सम्मानित पद भी प्राप्त होगा। चलो भाई ये चीज उसने भेज दी लिख के। कृष्ण जी भास्कर ने शिवाजी को अफजल खां की शिवाजी को मारने की योजना के बारे में बता दिया। अब भाई स्कैम कैसे होगा, देखो समझो एक बंदा था अफजल खां, उसने एक अपने ही बंदे को भेजा, खास बंदे को, जिसका नाम था कृष्ण जी भास्कर। अब उस बंदे को एक पत्थर लिख के भेज दिया शिवाजी के पास में कि भाई ये पत्थर उसको दिखा दे। अब पत्थर में जो पढ़ लिखा हुआ था वो मैंने आपको पढ़ के सुना दिया। अब उसने जो है ना कृष्ण जी भास्कर ने उसको सारी बातें शिवाजी को बता दी, भाई ऐसा ऐसा प्लान चल रहा है तेरे को मारने का। तो अतः शिवाजी इस संधि के लिए तैयार हो गए, चल ठीक है बताते हैं तेरे को भी। प्रतापगढ़ के किले के पास दोनों के मिलने का स्थान निश्चित किया गया। शिवाजी जैसे ही पहुंचे, अफजल खान ने गले मिलने के बहाने से अपने दोनों हाथ फैलाकर कटार से वार करने की कोशिश की।
कटार समझते हो ना, ऐसे तलवार टाइप का ही होता है वो, ऐसे मतलब हथियार बना के दिखाता हूँ आपको। ऐसी सी एक दराती सी देखी होगी आपने बहुत सारी फिल्मों, मतलब तलवार जैसा ही है, वो कर्व्ड होता है वो थोड़ा सा। तो उससे मारा, चक्कू वक्कू भी मारे होंगे उसने, तो मतलब पूरी कोशिश करी उसने कि शिवाजी को ठोक डालूं यहीं पे। अब गले मिल रहे हैं भाई, गले मिलने के बहाने देखो कितना बड़ा स्कैम करने की सोच रहा था। तो शिवाजी ने बाघ नख से अफजल खां को मार डाला और यह एक ऐसी ऐतिहासिक घटना है, इस घटना के बाद शिवाजी की गणना श्रेष्ठ योद्धाओं में की जाने लगी। भाई किसी के बस का नहीं है तेरे को मारना। ये है वो बाघनग। अब इसको पहनते कैसे हैं, ये यहाँ पे एक उंगली डालो, यहाँ पे एक उंगली डालो, मतलब दो उंगलियां ना, बीच की दो उंगलियां आपकी बची रहेंगी यहाँ पे ग्रिप बनाने के लिए। तो चार उंगलियां होती है ना, किसी के पास पाँच छह तो नहीं है, बता देना कमेंट में अगर हो तो। अब यहाँ पे चार उंगलियां थी, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, और दो उंगलियां यहाँ पे ऐसे रखो। और भाई ऐसे जैसे वुल्वरिन वाली फिल्म देखी हो आपने, ऐसे नाखून होते हैं ये खतरनाक वाले, और भाई ऐसे फाड़ डाला उसको, जैसे शेर फाड़ देता है ना, तो ऐसे फाड़ दिया था अफजल खान को भाई, बहुत बेरहमी के साथ में। वो बेचारा मारता रहा, लेकिन वो कवच पहन के गया था, उसके चक्कू वक्कू कुछ काम नहीं कर रहे वहां पे, फेल हो गए, और इसने उसको फाड़ डाला ऐसे शेर की तरह। तो ये खतरनाक ही कहानी है भाई, मजा आ जाता है। अब उसके बाद में देखते हैं आगे, शाइस्ता खां को हराना। शिवाजी की बढ़ती प्रभुता से मुगल शासक औरंगजेब बहुत चिंतित था। वह बीजापुर की सहायता से शिवाजी को मारना चाहता था या हराना चाहता था, एक ही बात है। इसीलिए औरंगजेब ने शाइस्ता खां को दक्षिण का गवर्नर बनाकर आदेश दिया कि मराठों के विरुद्ध आक्रामक आक्रामक नीति अपनाओ, उनके किले नष्ट कर धूल में मिला दो। शाइस्ता खां ने पूना के पूर्वी क्षेत्र पर हमला कर शिवाजी के किले को जीतना शुरू कर दिया। शिवाजी ने 15 अप्रैल सोलह को पूना के किले पर कब्जा कर दिया, पर हमला कर दिया। मतलब वो कब्जा मार गया ना पहले वाला ये शाइस्ता खां, तो इसने हमला कर दिया। शाइस्ता खां ने खिड़की से भाग कर जान बचाई थी भाई, लेकिन उसका पुत्र फतेह खां वहीं पे मारा गया, उसको ठोक डाला वहीं पे। शिवाजी के अचानक हुए इस हमले से शाइस्ता खां की उंगलियां कट गई और वो इस जीत और साहस से शिवाजी की प्रतिष्ठा और भी ज़्यादा बढ़ गई कि भाई इतने खतरनाक बंदे को जो सीधा सीधा कह सकते हो कि आप उनके शासक से औरंगजेब से युद्ध लड़ने की बात कह रहे हो, तो वो बात हो गई थी वहां पे। अब हुई थी एक पुरंदर की संधि। इस संधि में क्या हुआ जानते हैं। 22 जून सोलह यानी कि इस तारीख को हुई थी ये संधि, तो इसीलिए डेट आपके साथ लिखी हुई है, ये याद कर लेना, पुरंदर की संधि पूछ सकते हैं आपसे। तो सोलह में औरंगजेब ने अपने राज्य के योग्य और अनुभवी मिर्जा राजा जयसिंह को शिवाजी के विरुद्ध अभियान के लिए नियुक्त किया। अब ये औरंगजेब उस समय बड़ा शासक था, बहुत बड़े क्षेत्र पर कब्जा था इसका, तो ये ज़्यादातर शासक इसके गुलाम थे। तो ये सोच रहा था भाई ये शिवाजी जो ज़्यादा नई नई चिड़िया उड़ के आ रही है ना, तो इसके पर काट देते हैं, लेकिन पर पता नहीं था कि इसके कटने वाले हैं। मिर्जा राजा जयसिंह महान सेना नायक के साथ एक कूटनीति कूटनीतिज्ञ भी था, यानी कि उसको कूटनीति आती थी, टेक्निक आती थी मारने की बंदों को। उसने बीजापुर के सुल्तान, यूरोपीय शक्तियों और छोटे छोटे सामंतों का सहयोग लेकर पुरंदर पर हमला कर दिया। मिर्जा राजा जयसिंह ने बड़ी ही चतुराई से पुरंदर के किले पर घेरा डाल दिया। उसको जो है किले को चारों तरफ से घेर डाला। जब किले को बचाने में शिवाजी की कोई युक्ति काम नहीं आई तो शिवाजी ने मिर्जा राजा जयसिंह के साथ वार्ता शुरुआत कर दी। शिवाजी व जयसिंह में संधि वार्ता हुई, संधि हो गई, मतलब उन दोनों के बीच में एक ऐसा जो है ना जो युद्ध था वो विराम हो गया कि भाई तुम ये कर लो वो कर लो, कुछ शर्तें थी, संधि के अंदर शर्तें मानी गई। शिवाजी अपने पैंतीस किलो में से तेईस किले मुगलों को दे देंगे। भाई देखो कितने सारे किले मांग लिए, क्योंकि भाई मजबूरी है यार, क्या करे अब, हार मर जाएगा नहीं तो वो, तो इसीलिए जो पैंतीस किलो में से तेईस किले मुगलों को उसने देने पड़े। शिवाजी दक्षिण भारत में मुगलों की तरफ से युद्ध में भाग लेंगे, यानी कि दक्षिण भारत समझते हो ना, जो नीचे वाला हिस्सा है जहां पे इनका दबदबा था शिवाजी का, तो उधर का जो युद्ध होंगे वो मुगलों की तरफ से भाग लेंगे और उनके प्रति वफादार रहेंगे। शिवाजी के बेटे संभाजी को भी मुगल दरबार में पांच हजार का मनसब दिया जाएगा। अब ये सारी बातें जो है वहां पे हुई। जयसिंह के आग्रह पर पुरंदर की संधि के तहत शिवाजी 12 मई सोलह सौ छियासठ को औरंगजेब से मिलने आगरा पहुंच गया। आगरा पहुंच गए। शिवाजी को औरंगजेब के दरबार में जैसे सम्मान और व्यवहार की अपेक्षा थी, उसके विपरीत व्यवहार देखकर शिवाजी ने औरंगजेब को विश्वासघाती कह दिया। अब वही राजा जिसके लिए वफादारी की बात हुई थी उसको विश्वासघाती कह दिया। उसको इतनी उम्मीद नहीं थी कि शिवाजी महाराज कितनी बेइज्जती होगी वहां पे। इससे नाराज होकर औरंगजेब ने शिवाजी को नजरबंद कर दिया, यानी कि कैद कर लिया एक तरीके से। अपने बेजोड़ साहस और युक्ति के साथ मदारी में मेहतर के सहयोग से वे वहां से निकल गए तथा बनारस, प्रयाग, पुरी होते हुए रायगढ़ पहुंच गए, यानी कि अपनी राजधानी। इससे मराठों को नव जीवन मिल गया, यानी कि एक नया, मतलब ऐसे उनको लगा था कि अब तो राजा गया भाई काम से, लेकिन नहीं, वो बच निकला वहां से और अब तहलका होने वाला था। जय सिंह को शिवाजी का एक पत्र मिलता है, देखते हैं क्या लिखा हुआ था। इस पत्र को पढ़ने से पता चलता है कि शिवाजी के स्वराज्य के अंतर्गत संपूर्ण भारत की कल्पना, जय सिंह को अपनी ओर मिलाने की उत्कृष्ट इच्छा और हिंदुत्व की भावना के दर्शन होते हैं। इस पत्र में शिवाजी द्वारा जय सिंह के हृदय में हिंदुत्व के भाव जागृत कर औरंगजेब के विरुद्ध संघर्ष का आह्वान किया है। उन्होंने औरंगजेब की कूटनीति का पर्दाफाश किया और किस तरह वह हिंदुओं को हिंदू से लड़वा रहा है, तो वो योजना उसने बता दी जय सिंह को। अब देखते हैं क्या होगा। अब होती है एक शुरुआत हिंदवी स्वराज्य की स्थापना की। पश्चिमी महाराष्ट्र के बड़े क्षेत्र में अपने प्रभाव स्थापित करने के बाद शिवाजी का राज्याभिषेक 6 जून सोलह सौ चौहत्तर को हिंदू रीति रिवाजों से किया गया। उन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की और इसीलिए हम उनको क्या कहते हैं, शिवाजी नहीं कहते, छत्रपति शिवाजी कहते हैं। ये उनकी उपाधि है, छत्रपति नाम जो यूज करते हैं हम। इस समारोह में कई विद्वान, विभिन्न राज्यों के दूत और विदेशी व्यापारियों को भी आमंत्रित किया गया था। शिवाजी का राज्याभिषेक और हिंदवी स्वराज्य की स्थापना सत्रहवीं शताब्दी के भारतीय इतिहास की अभूतपूर्व और सर्वाधिक प्रभावी घटना थी। इससे एक स्वतंत्र वैधानिक मराठा राज्य का उदय हुआ। प्रशासन के मार्गदर्शन के लिए राज्य व्यवहार कोष तैयार किया गया, नया संवत चलाया गया। शुक्राचार्य व कौटिल्य को आदर्श मानकर नियम कानून बनाए गए। सोने और तांबे की मुद्राएं जारी की गई, जिन पर श्री शिव छत्रपति अंकित था। छत्रपति शिवाजी के राज्याभिषेक के 50 साल के अंदर मराठा सत्ता का भगवा ध्वज भारत के एक बहुत बड़े हिस्से पर लहराने लगा था। और ये जो है एक वो स्वर्ण मुद्रा ये दिखा रखे ना, छत्तरपति, ऐसे पूरा इकट्ठा नहीं लिखा जाएगा ना, छत्रपति ऐसे लिख रखा था। और यहाँ पे ये क्या लिखा हुआ है, श्री, ये पता नहीं, तांबे की मुद्रा, ये भी कुछ है, श्री लिखा हुआ है कुछ, ये मिट मिट मटा रखा है यार, क्या करे, चलो कोई ना। शिवाजी का राज्याभिषेक की कहानी है छोटी सी, यहाँ पे देखते हैं क्या सीन है। 6 जून सोलह सौ चौहत्तर को काशी के प्रसिद्ध विद्वान गंगा भट्ट के द्वारा हुआ था उनका राज्याभिषेक। राज्याभिषेक के अवसर पर शिवाजी ने एक नया संवत और सोने और तांबे के सिक्के जारी किए, और ये भी उनके सिक्के थे, ये वाले और ये वाले, मतलब लिखा हुआ है देखो छत्रपति। अच्छा ये श्री शिवाजी होगा या तो, ये देखो शिव लिखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे पता नहीं क्या लिखा हुआ है, चलो छोड़ो यार, जो भी है। ऐसे कुछ सिक्के जारी हुए थे उस टाइम पे। इन सिक्कों पर श्री छत्रपति श्री शिव छत्रपति उत्कीर्ण कराया गया। अच्छा ये मतलब ये एक ही सिक्का था, समझ गया मैं, समझ गया, ये एक ही सिक्का है, मतलब एक फ्रंट साइड से होता है ना, एक बैक साइड से, तो वो वाला सीन दिखा रखा हमको ये, मतलब इधर इधर साइड छत्रपति लिख रखा था और इधर की साइड में श्री शिव लिखा हुआ था, तो ऐसे जो है यहाँ पे काम चला रखा था। ये देखो ये यहाँ पे बीच में कुछ लिख दिया होगा, तो ऐसा कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे। शिवाजी की धार्मिक नीति जानते हैं अब। शिवाजी एक धार्मिक, सहिष्णु व समर्पित हिंदू थे। उनके साम्राज्य में समानता, स्वतंत्रता व भ्रातृत्व था भ्रातृत्व। वे सभी धर्मों का सम्मान करते थे। वे बलपूर्वक धर्मांतरण के विरुद्ध थे। शिवाजी ने कई मस्जिद मस्जिदों के लिए अनुदान दिए। वे हिंदू संतों की तरह मुसलमान संतों, काफिरों का भी पूरा सम्मान करते थे। उनकी सेना में सिद्दी इब्राहिम, दौलत खान, सिद्दी हिलाल, सिद्दी वाह वाह, काजी हैदर और मादरी मादरी मेहतर जैसे कई मुसलमान सैनिक और अधिकारी भी शामिल थे। यानी कि उसने जो है ना हर किसी की इज्जत करता था यार वो बंदा। उसने राज्य में उनके राज्य में प्रारंभिक हिंदू मूल्यों और हिंदू संस्कृति का प्रचार प्रसार किया जाता था। युद्ध के समय सभी सैनिकों को स्त्रियों के सम्मान की रक्षा करने का आदेश देते थे। उनके शासनकाल में आंतरिक विद्रोह जैसी कोई घटना नहीं हुई थी। मतलब आंतरिक विद्रोह समझते हो ना कि अपने देश में, अपने साम्राज्य में अपनी ही जनता अपने ही राजा से भड़क बैठती है, यानी कि ये आपका इलाका है और आपकी जनता आप ही से नाराज है, तो ऐसा काम इनके शासनकाल में नहीं हुआ था। छत्रपति शिवाजी की मृत्यु कैसे हुई? अब इतनी मस्त कहानी, इतनी सारी लड़ाई लड़ी, लंबी बीमारी से तीन अप्रैल सोलह सौ अस्सी को वे इस संसार से विदा हो गए। इनकी मृत्यु के पश्चात उनके पिता, उनके बेटे जो है संभाजी को राजा बनाया गया। अब बेटा बनेगा ना भाई राजा, मतलब पिता मर गया तो बेटा बनेगा, बेटा मर गया तो उसका भी बेटा अगर होगा तो वो बनेगा, तो ऐसे चलता जाता है। शिवाजी महाराज एक महान योद्धा और कूटनीतिज्ञ थे। छत्रपति शिवाजी को उनके अदम्य साहस, बुद्धिमत्ता और कुशल शासन के लिए याद किया जाता है। प्रसिद्ध इतिहासकार जदुनाथ सरकार के अनुसार मैं उन्हें हिंदू जाति द्वारा उत्पन्न किया हुआ अंतिम महान क्रियात्मक व्यक्ति एवं राष्ट्र निर्माता मानता हूँ। शिवाजी ने यह प्रमाणित करके दिखा दिया कि हिंदुत्व का वृक्ष वास्तव में मरा नहीं है, अपितु वह सदियों की राजनीतिक दासता, शासन से पृथकता और कानूनी अत्याचार के पश्चात भी पुनः उठ सकता है। उसमें नवीन पत्ते और शाखाएं आ सकती हैं और वह एक बार फिर आसमान में सिर उठा सकता है। तो ये उन्होंने कहा था। किसने कहा था ये सारी लाइनें? जदुनाथ सरकार ने। तो यहाँ पे ये कुछ दिखा रखा है शिवाजी के उत्तराधिकारी कौन कौन थे। संभाजी तो बेटे थे उनके, उसके बाद राजा राम बने, फिर ताराबाई, फिर साहू जी, फिर राजा राम द्वितीय बने। तो ऐसे उनका शासन जो है आगे भी चलता रहा, मतलब उनका नहीं, उनकी संतानें जो होती गई आगे से आगे वो ऐसे चलता रहा। पेशवा के अधीन मराठा राज्य, अब पेशवा जो है उनके बारे में भी जानते हैं, मस्त कहानी है इनकी भी। पेशवा मराठा राज्य में प्रधानमंत्री का पद होता था। कौन होता था? प्रधानमंत्री का पद। जैसे हमारे देश में प्रधानमंत्री को बहुत इज्जत होती है ना, वैसे ही प्रधानमंत्री उस टाइम पे राजा का मतलब मेन राजा के लेवल का ही बंदा होता था, ये मान लो आप बिल्कुल ठीक है। मतलब वो राजा था, बस ये प्रधानमंत्री था, थोड़ा सा ही फर्क था पावर्स में। कालांतर में पेशवा ही शासक की शक्तियों का प्रयोग करने लगे, बाद में पेशवा ही शासक बन गए। पेशवाओं के उत्थान का मुख्य कारण मराठा शासक शाहूजी की नीतियों और महाराष्ट्र में राजनैतिक असंतोष था। इनका उत्थान ना तो आकस्मिक और ना ही अभूतपूर्व है। उन्होंने धीरे धीरे साधारण स्थिति से राज्य के प्रमुख और फिर पूर्ण आधिपत्य प्राप्त किया था। इसमें इसने इस पद को अपने परिवार में वंशानुगत बनाकर अपने अन्य साथियों को और बाद में स्वयं राजा की शक्ति को निःशक्त कर लिया। आरंभ में इनका लक्ष्य शासक के प्रतिनिधि को हटाकर राज्य के सर्वोच्च स्थिति प्राप्त करना था और एक सर्वोच्च स्थिति प्राप्त करने के बाद राजा को भी अपना स्थान इन्हें समर्पित करना पड़ा। मतलब कि ये एक ऐसे बोल सकते एक मुलाजिम थे राजा के, लेकिन धीरे धीरे इन्होंने इतनी खतरनाक टेक्निक लगाई पेशवाओं ने, तो उसकी वजह से क्या हुआ, ये धीरे धीरे जो है ना शासक में बदलने लगे, शासक बनने लग गए पेशवा। अब जानते हैं कुछ के बारे में। बालाजी विश्वनाथ। बालाजी विश्वनाथ मराठा शासक शाहू महाराज का पूर्ण विश्वास पात्र था। वह सेनाकर्ता अर्थात सेना के प्रबंधक के पद पर नियुक्त हुआ। बालाजी विश्वनाथ के चरित्र, स्वा-, स्वामी भक्ति और योग्यता से शाहू महाराज प्रभावित थे। इसी समय दिल्ली में नया मुगल शासक नियुक्त करने के लिए मुगल दरबारियों में कूटनीति संघर्ष चल रहा था। बालाजी विश्वनाथ को 1719 में मुगल दरबारी सैयद बंधुओं की सहायता से दिल्ली में नियंत्रण आया, मतलब वो वहां पे नियंत्रण करने लगे। परिणाम स्वरूप मराठा मुगल संधि संपन्न हो गई। बालाजी विश्वनाथ को नए सम्राट मोहम्मद शाह से तीन बख्शिशें यानी कि अनुदान मिले, जो आगे जाकर भारतवर्ष में मराठा सत्ता की आधारशिला बनी। सर रिचर्ड टेम्पल्स ने बालाजी विश्वनाथ के चरित्र और सफलताओं का वर्णन करते हुए कहा था कि वह एक शांत, दूरदर्शी शासन के गुणों से संपन्न, उच्चालिभाषी और विचारशील आसुरी शक्ति को चरित्र बल से जीतने वाला था। उसने शक्ति द्वारा मुगलों को मराठों को स्वाधीन बनाने के लिए बाध्य कर दिया। बालाजी विश्वनाथ राजनीतिक क्षेत्र में अजेय रहकर मुसलमानों की शक्ति में ध्वंसा ध्वंसावशेषों पर हिंदू राज्यों की स्थापना का प्रयत्न करता हुआ दुर्भाग्यवश अकाल मृत्यु को प्राप्त हो गया। तो ये मतलब ऐसा कुछ हुआ था उनके बारे में, उनके साथ में। अब मतलब ज़्यादा नहीं बता रखा कि उन्होंने क्या क्या संघर्ष का, मेन मेन हमको बताया गया बस चैप्टर में इनके बारे में, क्योंकि बहुत सारे थे ना यार। तो मराठा मैग्ना कार्टा 1719 की मराठा मुगल संधि को रिचर्ड टेम्पल ने मराठा मैग्ना कार्टा कहा। इस संधि के अनुसार साहू को मराठा राज्य का स्वामी स्वीकार कर लिया गया। मराठों को दक्षिण भारत के छह प्रदेशों से चौथ और सरदेशमुखी वसूल करने की अनुमति दी गई। अवसर पड़ने पर पेशवा ने मुगल बादशाह को सैनिक सहायता भी देना स्वीकार कर लिया था, यानी कि अगर जरूरत पड़ेगी तो वो जो है उनको सैनिक भी मुहैया कराया करेंगे। तो ये उन्होंने ऐसी कुछ संधि उनके साथ में हुई थी। चलो आगे बढ़ते हैं, अब जानते हैं बाजीराव प्रथम के बारे में। बाजीराव प्रथम 1720 से 1740 तक। बाजीराव विश्वनाथ विश्वनाथ की मृत्यु के पश्चात उसका ज्येष्ठ पुत्र बाजीराव पेशवा बना। छोटी आयु होने पर भी बाजीराव तीव्र बुद्धि और बलवान शरीर का था। वह राजनीतिक और शासन कार्य में दक्ष था। वह इस महत्वपूर्ण निष्कर्ष पर पहुंचा कि मुगल सत्ता का होश हो रहा है, यानी कि वो कमजोर हो रही है और इस समय उससे क्षेत्र छीनना संभव है। बाजीराव ने यह ललकार दी, यह समय आतातियों को हिंदुस्तान से बाहर करने और अक्षय यश प्राप्त करने का है। आओ हम उस मृत प्राय वृक्ष यानी मुगल राज्य की बात कर रहे हैं तो उसकी जड़ों को, जड़ों पर कुठारघात करें, यानी कि उसकी जड़ें कमजोर कर दें, जिससे इसकी शाखाएं स्वयं ही गिर पड़ेंगी। यदि हम अपने संघर्ष को हिंदुस्तान यानी कि उत्तर भारत की ओर अग्रसर करें तो मराठा ध्वज कृष्णा से अटक तक फहराएगा। तो ये उन्होंने लोगों को बोला और बाजीराव प्रथम को लड़ाकू पेशवा के रूप में याद किया जाता है कि वो लड़ाकू जो थे, योद्धा थे, वह शिवाजी के बाद गुरमिला गुरिल्ला युद्ध का सबसे बड़ा प्रतिपादक था। अब यहाँ पे साइड में कुछ दे रखा है तो वो भी देख लेते हैं। बाजीराव की ललकार, आओ हम उस मृत प्राय वृक्ष की जड़ों पर कुठारघात करें जिससे, ये तो वो सेम लाइन आ गई है ना।
तो चलो अगले वाला पढ़ते हैं। मस्तानी। 1728 में बुंदेलखंड नरेश छत्रसाल ने मुगलों के विरुद्ध बाजीराव से सैनिक सहायता मांगी। सैनिक सहायता से लाभान्वित होकर सोलह सत्रह सौ अट्ठाईस में छत्रसाल ने पेशवा के सम्मान में एक दरबार का आयोजन किया। उसने पेशवा को कई जन कई जागीरें तथा एक मुस्लिम नर्तकी मस्तानी भेंट की थी। तो ये बताया जाता है, ये भी एक बीच में पॉइंट दे देते हैं यार मस्त मज़े दिलाने के लिए। चलो आगे बढ़ते हैं। बाजीराव प्रथम ने हिंदू पादशाही का आदर्श रखा। बाजीराव ने राज्य की सेना को पुनः संगठित किया। 1731 ईस्वी में प्रदेश से बहुत से मराठों का चौथ और सरदेशमुखी का अधिकार सर्वमान्य हो गया। बुंदेलखंड को सत्रह में विजय प्राप्त, विजय कर लिया गया, यानी कि उसको जीत लिया, कब्जा कर लिया और दिल्ली की ओर कूच किया गया। यानी कि अब जो मुगल थे ना, वो ज़्यादा खास जो दबदबा था वो तो दिल्ली पर और दिल्ली के आसपास के इलाकों में। तो ये जो मराठे थे महाराष्ट्र से, जो कि नीचे वाले हिस्से में दक्षिण भारत में, वहाँ से उठ के दिल्ली की तरफ आने लगे। दक्कन से निजाम उल मुल्क मुगल सम्राट की सहायता के लिए आगे बढ़ा, किंतु भोपाल के निकट उसे पराजय का मुंह देखना पड़ा। उसने औपचारिक रूप से मालवा और गुजरात मराठों को देने पड़े। प्रसिद्ध इतिहासकार डॉक्टर डीघे के मतानुसार भोपाल विजय मराठों की सफलता अभियान का सर्वोच्च समय था। मुसलमानों की संयुक्त सेना को भोपाल में हराकर पेशवाओं ने मराठों को की सैनिक शक्ति से को सारे भारतवर्ष में श्रेष्ठ सिद्ध कर दिया कि वो जो है ज़्यादा ताकतवर है। निजाम उल मुल्क ने बाजीराव को 50 लाख रुपए युद्ध की क्षति के रूप में देना भी स्वीकार किया। मराठों ने पुर्तगालियों से सत्रह में बसीन का द्वीप छीन लिया। बाजीराव मराठा शक्ति की नींव दृढ़ करके 1740 में मृत्यु को प्राप्त हो गया, यानी कि उनका देहांत हो गया। उसके बाद आए बालाजी बाजीराव। अब बा, बाजीराव की मृत्यु के पश्चात जो है उसका बेटा बालाजी बाजीराव पेशवा बन गया। बालाजी बाजीराव खुद शक्तिशाली व्यक्ति नहीं था। वह प्रत्येक बात में अपने चचेरे भाई सदाशिव भाऊ की सम्मति का लाभ उठाता था। सदाशिव भाऊ को दे, की देखरेख में ही मराठों की शक्ति 1740 में उच्चतम शिखर पर पहुंच गई। यानी कि देखो ये जो राजा बना, ये मतलब पेशवा बना, तो ये तो इसको ज़्यादा आइडिया था नहीं, लेकिन ये अपने भाई की हर टाइम सहायता लेता था इस चीज़ में। सदाशिव भाव की देखरेख में मराठों की शक्ति 1740 में उच्चतम शिखर पर पहुंच गई। रघुजी भोसले ने कई बार मध्य भारत में मुगलों को रौंद डाला और बंगाल पर चढ़ाइयां की। 1750 में रघुजी भोसले की मध्यस्थता में राजा राम द्वितीय और बालाजी बाजीराव के मध्य संगोला की संधि हुई। इस संधि के अनुसार मराठा छत्रपति केवल नाम मात्र के राजा रह गए, यानी कि इस संधि में उनको बहुत सारा जो है नुकसान उठाना पड़ा होगा, जिससे वो बस कहने के राजा थे, बाकी कुछ शक्तियां उनके पास नहीं रही।
मराठा संगठन का वास्तविक नेता पेशवा को बना दिया गया। अब मराठा राजनीति का केंद्र पूना को गया। सत्रह सौ इक्यावन में उसने बंगाल के शासक अलीवर्दी खां को उड़ीसा का प्रदेश मराठों को देने के लिए विवश कर दिया और बंगाल और बिहार के प्रदेशों की चौथ भी मराठों को देने के लिए बाध्य किया गया। सत्रह सौ बावन और सत्रह सौ छप्पन के काल में मराठों को मुगल साम्राज्य से उत्तर भारत के राजस्व से चौथ लेने का आश्वासन प्राप्त हुआ। ये जो है ना चौथ चौथ बार बार आ रहा, आप सोच रहे हो ये क्या है? ये जो है ना एक कर होता था तो वो लेना पड़ता था, मतलब जनता से ही लेंगे ना पैसा भाई, जब बर्बाद कर रहे हैं कुछ भी, तो वो जो है वहाँ से लेने का उनको आश्वासन मिला। अब सत्रह सौ अट्ठावन में मराठों ने जो किया वो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन पहले साइड में पढ़ लेते हैं और ये काम का है भाई, ये याद रखना ये वाला, ठीक है। अब यहाँ पे तो देखो उत्तरवर्ती पेशवा काल यहाँ पे बता रखा है, जिसमें माधव राव ये टाइम था, नारायण राव, माधव नारायण राव, बाजीराव द्वितीय, तो ये उनका कार्यकाल रहा है। लेकिन कमाल की बात यहाँ पे आती है पानीपत का तीसरा युद्ध। पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में कि पानीपत के तीसरे युद्ध का वर्णन कीजिए, तो आपको पता होना चाहिए। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को सदाशिव राव भाऊ तथा अहमद शाह अब्दाली के बीच ये युद्ध लड़ा गया था। कड़े संघर्ष के बाद युद्ध में मराठों की हार हो गई, मतलब मराठे हार गए, लेकिन भाई बहुत खतरनाक लड़ाई हुई। इस युद्ध में विश्वास विश्वास राव, सदाशिव राव भाऊ, जसवंत राव, तंकोजी सिंधिया जैसे सरदार तथा लगभग अट्ठाईस हजार सैनिक आए थे, मतलब लड़ाई लड़ी थी उन्होंने। मराठा इतिहासकार कांसी राज कांसी राज पंडित के अनुसार पानीपत का तीसरा युद्ध मराठों के लिए प्रलयकारी सिद्ध हुआ, यानी कि इसमें इतनी बर्बादी हुई भाई जिसको कोई कोई मराठा भूल नहीं सकता उस टाइम पे। तो बहुत ही भयंकर युद्ध हुआ था जिसमें भयंकर हार हुई थी मराठों की। अब ये वाले युद्ध के जो है उपलक्ष्य में पानीपत के अंदर जो है काला आम नाम से जगह बना रखी है। वैसे तो उसमें देखने के कुछ छोड़ नहीं रखा आज के टाइम पे, बट हाँ जगह बना रखी है उनकी याद में, जहाँ पे मराठे जो है अपने जो मतलब सेनानी थे तो या फिर बोल सकते हो पहले के जो बंदे थे उनकी याद में वहाँ पे उत्सव वगैरह करते हैं। तो चलो आगे बढ़ते हैं। पंजाब पर इन्होंने अधिकार कर लिया, कब कर लिया भाई, अभी तो पढ़ के आए थे सत्रह सौ अट्ठावन में, ठीक है। सत्रह सौ अट्ठावन में मराठों ने पंजाब पर अधिकार कर लिया और अटल के किले पर मराठों का ध्वज फहराया। अहमद शाह अब्दाली ने मराठों की इस चुनौती को स्वीकार किया। रोहिला सरदार नजीबुद्दौला और अवध के नवाब शुजाउद्दौला ने अहमद शाह अब्दाली का साथ दे दिया, क्योंकि यह दोनों ही मराठा सरदारों के हाथों हार चुके थे। अब देखो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, दुश्मन का ही दोस्त, ठीक है। तो वही हो गया यहाँ पे तीन दुश्मन जो है ना, मराठों के जो तीन दुश्मन थे वो इकट्ठे हो गए, एक साथ आ गए। प्रसिद्ध इतिहासकार सिडनी और ओवल के अनुसार जो है कहते हैं अहमद शाह अब्दाली एक कट्टर मुस्लिम होने के कारण मराठों के अपने सहधर्मियों के विरुद्ध अभियानों का विरोधी था, इसीलिए उसने युद्ध करने का निश्चय किया था।
अतः दोनों सेनाओं के बीच 1761 में पानीपत का युद्ध हुआ। ये याद रखनी पड़ेगी, ये डेट आपसे पूछ सकते हैं कि पानीपत का युद्ध कब हुआ और किस किस के बीच हुआ। तो वो किसके बीच हुआ? अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ और उसके साथ में जो है यहाँ पे मराठों के बीच में हुआ था। ठीक है, मराठों तथा बालाजी बाजीराव के लिए यह युद्ध निर्णायक सिद्ध हुआ। इस युद्ध में मराठों की पराजय हो गई, लेकिन उन्हें जो है भारी सैनिक क्षति भी उठानी पड़ी। बालाजी बाजीराव इस पराजय को सहन नहीं कर पाए और तेईस जून सत्रह सौ इकसठ को उनकी दिल के दौरे से मौत हो गई। भाई सदमा लग गया उनको हार का, इतनी खतरनाक हार जो हो गई ना, तो सदमे से मर गए वो, आकस्मिक मृत्यु हो गई। मतलब यहाँ पे कुछ लिख रखा है, दो मोती विलीन हो गए, सत्ताईस सोने की मोहरें लुप्त हो गई और चांदी तथा तांबे की तो पूरी गणना ही नहीं की जा सकी। एक व्यापारी द्वारा सत्रह सौ इकसठ में पानीपत के युद्ध में मराठों की जनहानि का कटु सॉरी कूट संदेश, यानी कि यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई जो नुकसान हुआ, जो मराठा का जो इतना बड़ा साम्राज्य था वो एकदम से हिल गया पूरे का पूरा साम्राज्य। ये देखो तुम, ये मराठा साम्राज्य जो है ऑरेंज कलर में दिखा रखा है ना हमको, कितना बड़ा मराठा साम्राज्य, और यहाँ पे वो लड़ाई लड़ी हरियाणा के अंदर। तो निजाम का नियंत्रण यहाँ पे था और मुगलों का नियंत्रण क्षेत्र बस ये था पानीपत और दिल्ली, ये छोटको सा इलाका। भाई इतना बड़ा शासक जो है यहाँ पे आया और पिट गया, बहुत बुरा पिट गया। तो अलग ही लेवल की लड़ाई हुई थी। अब आगे बढ़ते हैं, अब हमें जानने को मिलेगा मराठा प्रशासन के बारे में। मराठा प्रशासन प्राचीन भारतीय परंपरा पर आधारित था। शिवाजी के समय में मराठा प्रशासन का स्वरूप अत्यधिक विस्तृत था। प्रशासन को व्यवस्थित तरीके से चलाने के लिए अनेक विभागों की संरचना की गई थी। पहले हम जानते हैं छत्रपति के बारे में। शिवाजी के समय स्वयं महाराजा प्रशासन का केंद्र बिंदु होता था। महाराजा प्रमुख रूप से छत्रपति की उपाधि धारण करता था। अब छत्रपति का राज्याभिषेक वैदिक परंपरा के अनुसार भव्य समारोह में किया जाता था। शिवाजी ने राज्याभिषेक के समय हिंदू पातशाही अंगीकार कर गाय और ब्राह्मणों की रक्षा का व्रत लिया। हिंदुत्व धर्मो धर्मो क्या है या भारी भाई क्या ही हिंदी लिख रखी है कई जगहों पे तो वर्ड ही अजीब अजीब आ जाते हैं। धर्मोद्धारक की पदवी उन्होंने धारण की। छत्रपति सेना, वित्त, न्याय, धर्म व प्रशासन का मुखिया था। इस प्रकार महाराज मराठा प्रशासन का केंद्र बिंदु और उच्चतम शिखर था। यानी कि जो भी जो निर्णय लिए जाएंगे ना, मेन मेन जो निर्णय होते थे वो राजा लेगा, महाराज लेगा, जो जिसको जो है उपाधि जो लगाता था छत्रपति की। अब शिवाजी की मृत्यु के बाद महाराजा की शक्ति धीरे धीरे क्षीण होने लगी। यानी कि वो जो महाराज महाराजा का जो रुतबा था ना कि महाराज है भाई ये कोई बंदा, तो वो जो है कमजोर पड़ने लगे, महाराजाओं की उतनी इज्जत नहीं रही और धीरे धीरे उसकी जगह पेशवा ने ले ली। इनकी पेशवा एक नई कैटेगरी थी जिसको प्रधानमंत्री के लेवल का माना जाता था। तो अब वो बंदे जो है महाराज से ज़्यादा शक्तिशाली होने लग गए थे। अब यहाँ पे अष्ट प्रधान परिषद भी लिख रखा है, देखते हैं क्या है। शिवाजी ने प्रशासन में सहायता व परामर्श के लिए आठ मंत्रियों के एक परिषद की नियुक्ति करी थी।
इसे अष्टप्रधान कहा जाता है। किसको कहते हैं अष्टप्रधान? आठ मंत्री, आठ प्रधान है ना, देखो अष्ट का मतलब आठ, प्रधान का मतलब प्रधान, तो आठ प्रधान है जिसके अंदर, तो वो उसको जो है नियुक्ति यहाँ पे करी गई। इसका प्रमुख कार्य है राजा को परामर्श देना ही था, बस राजा क्या करे क्या ना करे परामर्श स्वीकार करना छत्रपति का निर्णय होता था। भाई राजा की मर्जी, छत्रपति यानी कि राजा, तो राजा की मर्जी थी, वो सलाह देंगे, वो अगर मानता है तो ठीक है, नहीं मानता तो अगले की इच्छा भाई। सामान्यतः अष्टप्रधान का कार्य शिवाजी के निर्देशों का पालन करना और अपने विभाग की निगरानी करना मात्र था। अष्टप्रधान के मंत्री शिवाजी के प्रति उत्तरदायी थे कि अगर कुछ भी गड़बड़ होती है तो इनकी गड़बड़ मानी जाएगी वो। तो चलो आगे बढ़ते हैं, वो है पेशवा। अब ये जो नई कैटेगरी उभर के आई थी, महाराज की बजाय पेशवा जो है मार्केट में फैलने लगे। क्या सीन होता है देखते हैं। यह राजा का प्रधानमंत्री होता था। राजा की अनुपस्थिति में उसके कार्यों की देखभाल भी पेशवा ही करता था, मतलब एक तरीके से राजा ही होता था यार, ये भी छुटकू राजा थोड़ा। सरकारी पत्रों और दस्तावेजों पर छत्रपति की मोहर के बाद अपने हस्ताक्षर करता था। शिवाजी के समय पेशवा ज़्यादा शक्तिशाली नहीं होते थे। शिवाजी की मृत्यु के उपरांत जो है राजनीतिक गड़बड़ियां होने लगी। उसका सबसे ज़्यादा लाभ पेशवा पद को प्राप्त हुआ। शाहू महाराज के समय पेशवा पद वंशानुगत हो गया, यानी कि अब उसके बेटे और उसके बेटे ऐसे मिलने लगा। ये पेशवा का जो पद था पहले ऐसे मतलब तुम्हें कितना ज्ञान है उसके हिसाब से मिलता था, लेकिन धीरे धीरे बदल दिया इसको। 1750 की संगोली की संधि के बाद पेशवा ने छत्रपति की सत्ता का संपूर्ण हस्तांतरण कर लिया, यानी कि अब से जो है छत्रपति यानी कि जो महाराज है वो नहीं रहेगा, पेशवा ही महाराज बन गया। अब यहाँ पे देखते हैं भू राजस्व व्यवस्था कहती थी। भू राजस्व समझते हो ना, जमीन का जो कर लिया जाएगा वो कैसे लिया जाता था। मराठा राज्य की आय का प्रमुख साधन कृषि कर और अन्य प्रचलित कर थे। अब जिस भी राजा की बात करो भाई, जिस भी राजा की का मतलब कोई भी राजा अगर कमाई करता था पहले के टाइम में इतिहास में, तो सबसे बड़ा साधन था खेती से जो है लोग किसानों से कर लिया जाता था। वैसे आज भी लेते हैं, क्या ही करें। और अन्य प्रचलित कर थे। सरदेशमुखी कर के रूप में किसानों के उत्पादन का दसवां भाग वसूल करा जाता था, यानी कि अगर तुम्हारे खेत में दस किलोग्राम कुछ उगाया ना तुमने, तो तुम्हें एक किलोग्राम राजा को देना पड़ेगा। ठीक है, समझ गए ना। मतलब अगर तुम्हारे खेत में कितना है, सौ रुपए की खेती तुमने करी है तो तुम्हें दस रुपए राजा को देने। भाई इतना भारी टैक्स इन्होंने लगा रखा था। वैसे आजकल की सरकार तो भाई इनका टैक्स तो ठीक है, तुमको लग रहा होगा भाई बहुत बड़ा है ना। आज की सरकार देखो तुम, अगर तुम सौ रुपये कमा रहे हो तो भाई बीस रुपये सरकार को पूछ दो, मतलब अट्ठारह रुपये में से तो, तो भाई पहले से तो पहले वाले लोग हमसे भले थे भाई, फायदे में थे ना। आज बहुत ज़्यादा हो गया जीएसटी और ये फलाना एसटी पता नहीं क्या क्या लगा दिए। चलो कोई ना, देना ही पड़ेगा इसका तो क्या ही करें। दसवां भाग वसूला जाता था। दूसरा महत्वपूर्ण आय का साधन चौथ नामक कर था। यह पड़ोसी राज्य से उसकी आय का एक बटे चार भाग के रूप में वसूला जाता। पड़ोसी राज्य से क्यों वसूलते थे? क्योंकि भाई ये पड़ोसी राज्य जो होते थे ना, ये लोग जो है संधि या कुछ भी मजबूरन जो है इनसे इनको जो है कर देना पड़ता ताकि वो हमला ना करे या कुछ भी मामला हो सकता है, तो जिसके चलते जो है ये वहाँ से मिलता था। इसके अलावा गृह कर, संचित भूमि कर, सीमा शुल्क आदि राज्य के प्रमुख साधन थे। ऐसे जो है वो कमाई किया करते थे। कुछ अलग अलग टाइप के कर हमको बता दिए हैं।
अब जो है सेना व्यवस्था कैसी थी, सेना व्यवस्था जो है काम की है, मस्त है, बिल्कुल आसान है और एग्जाम में पूछ सकते हैं सेना व्यवस्था के बारे में, ठीक है, कर के बारे में, सेना व्यवस्था और न्याय प्रणाली, ये तीन चीज़ों पे छोटे छोटे क्वेश्चन बनेंगे, बस दो दो नंबर के, तो इनमें से पूछ सकते हैं। तीन चीज़ें थोड़ी याद रखना, ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है यार। शिवाजी के समय मराठों के पास एक अत्यंत शक्तिशाली सेना थी जिसका वेतन सीधे शाही खजाने से दिया जाता, क्योंकि भाई सेना किसकी थी, राजा की, तो खर्चा कौन करेगा, राजा। राजा पैसे कहाँ से लाएगा, लोगों से, और लोगों को भाई खेती करनी है वहीं से लूटेगा, उन्हीं का पैसा उन्हीं को, मतलब सेना में जिन लोगों को भर्ती करेगा वो वहीं से जाएगा उनका, राजा के पास से। शिवाजी कभी भी सामंतों की सेना पर निर्भर नहीं रहे। सामंतों की सेना क्या होती थी, ये वो लोग होते थे जो छोटे मोटे, जैसे गांव का सरपंच हो गया और वो सेना मुहैया कराएगा, तो ऐसी सेना के भरोसे नहीं बैठते थे, क्या पता वो सरपंच ही धोखेबाज निकल जाए टाइम आने पे, तो इस वजह से वो खुद की सेना रखते थे। इस समय मराठा सेना में पदादी घुड़सवार प्रमुख थे। घुड़सवारों को बागी, बारगीर, सिलेदार, पागा आदि प्रमुख श्रेणियों में बांटा जाता था। सेना नियमित और हथियारों से सुसज्जित यानी हथियार रखती थी। संपूर्ण सेना सेना जो है सर ए नौबत नामक अधिकारी के अधीन आती थी। शिवाजी ने अपनी सेना में सभी धर्मों और जातियों के लोगों को शामिल किया। उसने कोलाबा में एक जहाजी बेड़े का भी निर्माण करवाया जिससे जहाजी हमले कर सके, जहाजी समुद्र वाले जो हमले हैं वो भी कर सके। पेशवाओं के अधीन केंद्रीय सेना का स्वरूप सामंतशाही हो गया था। उन्होंने सेना को नकद वेतन के बदले बड़ी बड़ी जागीरें बांटना आरंभ कर दिया, यानी कि अब जागीरें देने लगे थे, सामंत बनाने लगे, और जिससे जो है सिस्टम पूरा ही बदलने लग गए थे लोग। पेशवाओं ने तोपखाना बनाने के लिए पुणे और जुन्नर में अपने कारखाने स्थापित किए थे। अब न्याय प्रणाली देखते हैं, ये क्या था भाई साइड में, राज्य विघटन, चलो छोड़ो कुछ करनी है। न्याय प्रणाली कैसी थी वो भी जानते हैं इनकी। मराठा साम्राज्य ने में न्याय प्राचीन भारतीय परंपराओं के अनुसार किया जाता था, जैसे पहले से चलता आ रहा ना, आप वही कहानी पढ़ते रहोगे हर बार, वही वैसे ही शासन, वहीं पे जो है सेम सा ही सिस्टम था हर एक राजा का, तो इनका भी वही था। प्राचीन भारतीय परंपरा जो थी उनके अनुसार वो करते थे। न्याय का सर्वोच्च मुखिया छत्रपति यानी कि राजा होता था, या फिर पेशवा कह सकते हो, महाराज होता था, जो उच्च अधिकारी थे ना वो जो है निर्णय लेते थे, खासतौर पे महाराज अगर बड़ा फैसला लेना है या फिर पेशवा, ठीक है। वह न्यायाधीश एवं पंडित राव की सहायता से निर्णय देता था। शिवाजी का न्यायालय धर्मसभा या हुजूर हाजिर मजलिस कहा जाता था। गांव में पटेल, जिले में मामलता मामलतदार, सूबे में सर सूबेदार न्याय का कार्य करते थे। अब सारे काम छत्रपति संभालेगा तो भाई ऐसे थोड़ी ना बुद्धि भ्रष्ट हो जाएगी राजा की। तो इस वजह से क्या होता था, अगर जो बहुत बड़ा बहुत संगीन मामला होता ना तो वो राजा के पास आएगा, नहीं तो छोटे छोटे जो ऐसे मुलाजिम बना रखे, न्यायपालिकाएं बना रखी थी इन्होंने, जिससे जो है हर, जैसे बता रखा ना कि गाँव में पटेल होता था, गाँव में जैसे सरपंच होता ना आजकल, वैसे उस टाइम पे पटेल होता था जो निर्णय देता था, वैसे ही मामलदार, अगर किसी को दिक्कत है भाई आगे जाके बात करो महाराज से तुम। गांव के झगड़ों का फैसला पंचायत करती थी।
मराठों की न्याय प्रणाली काफ़ी कठोर और सुधारात्मक थी, जिससे जो है समाज में काफ़ी सुधार देखने को मिले थे हमको। इस प्रकार हम देखते हैं कि दक्षिण भारत में शिवाजी के नेतृत्व में मराठों ने शक्तिशाली राज्य का संगठन किया। पेशवाओं ने शिवाजी की क्षेत्र विस्तार की नीति को और अधिक फैला दिया। संपूर्ण भारत में मराठों का भगवा झंडा लहराने लगा। 19वीं शताब्दी के आरंभ में मराठा साम्राज्य का विघटन शुरू हो गया। अब भाई देखो, मैंने चैप्टर की स्टार्टिंग में आपको बताया था ना, अगर वीडियो देख रहे हो, मेरे को लगता नहीं वैसे तो कोई देखने आता होगा यहाँ तक भाई, कोई मतलब अगर आप देख रहे हो ये वीडियो, मैं देखना चाहता हूँ कि आप में से कितने जो स्टूडेंट है जिन्होंने ये वीडियो पूरी देखी है भाई डेडिकेट होके। तो अगर आपने जो है देखी है तो कमेंट में बताना, अभी अगर वीडियो देख रहे हो तो कमेंट में बताना कि सर मैंने ये वीडियो पूरी देखी है। मेरे को मज़ा आता, मज़ा आ जाता है यार कि आपके लिए और ज़्यादा मेहनत करूँ, क्योंकि आप भी मैं जो है अप्रिशिएट कर रहे हो, मैं जो चीज़ें मैं कर रहा हूँ, जो आपके लिए प्रोवाइड करा रहा हूँ, वो पूरा देख रहे हो उस चीज़ को कम से कम। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे 19वीं शताब्दी के आरंभ में मराठा साम्राज्य का विघटन शुरू हो गया। अब आपको मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था कि शताब्दियों का मामला क्या है, तो आप समझ गए ना, 19वीं शताब्दी की शुरुआत यानी कि 1900 के आसपास है ना, 1800 से 1900। तो ये जो टाइम पीरियड था इसकी शुरुआत में, यानी कि शुरुआत का मतलब है कि 1800 से लेके कुछ 1800 के आसपास, मतलब 1805, 1810 इसके आसपास जो है इनका विघटन होना शुरू हो गया। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ये कंपनी आई थी ना 200, 300, 150, 200 साल राज करके गई है, तो ये इसी टाइम के आसपास तो आई थी। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मराठा सरदारों, सरदारों के साथ सहायक संधियां स्थापित करके मराठा राज्य को क्षीण कर दिया, यानी कि उसको बर्बाद कर दिया इन लोगों ने। और बाद में अंग्रेजों ने बजाई फिर लोगों की, पहले शासक बजा रहे थे, बाद में अंग्रेजों ने बजाई। तो ये था अपना। और ये जो अभ्यास के प्रश्न उत्तर है अलग से किसी एक वीडियो में कराऊंगा मैं आपको, ऐसे नहीं है भाई कि एक ही वीडियो में सारा कुछ निपटा दूँ, बहुत बड़े प्रश्न है, वैसे छोटे छोटे ही लग रहे हैं मेरे को तो यार, मजा ही आ गया देख के, छोटे से है। चलो कोई ना, इनको मैं अलग से एक वीडियो में करा दूंगा, काफ़ी बड़ी वीडियो हो गई है। मिलते हैं नई वीडियो में। मैं कवर करने वाला हूं क्लास 1 से लेकर ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। Haryana Board का जो है ऑलमोस्ट सारा सिलेबस आपको इस चैनल पे मिलने वाला है, तो सब्सक्राइब कर लेना यार, साथ में घंटी वंटी दबा लेना ताकि कोई भी अपडेट आए तो आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।